Science bulletin. एक्स पर गलत सूचना फैलाने वाले हासिल कर रहे विज्ञापन राजस्व रिपोर्ट। लाभ के लिए गलत सूचना पर नजर रखने वाले संगठन न्यूज़गार्ड ने पाया कि गलत सूचना वाले ऐसे पोस्ट सामूहिक रूप से बानवे मिलियन बार देखे गए। एक नए विज्ञापन राजस्व साझाकरण कार्यक्रम की शर्तों के तहत, जिसे एक्स ने अपने क्रिएटर्स के लिए पेश किया था, इन संगठनों द्वारा उत्पन्न विज्ञापन आय का एक हिस्सा स्पष्ट रूप से गलत सूचना फैलाने वालों के साथ साझा किया जाएगा। नवंबर के 13 से 22 तक न्यूज़गार्ड विश्लेषकों ने 30 वायरल ट्वीट्स के नीचे फीड में दिखाई देने वाले प्रोग्रामेटिक विज्ञापनों की समीक्षा की, जिनमें युद्ध के बारे में झूठी या बेहद भ्रामक जानकारी थी। क्रैश क्रिप्टो संस्थापक डू क्वोन के प्रत्यर्पण को मंजूरी। मार्च में फर्जी दस्तावेजों के साथ हवाई अड्डे पर पकड़े जाने के बाद क्वोन को देश में गिरफ्तार कर लिया गया था। कॉइनडेस्क की रिपोर्ट के अनुसार क्वोन द्वारा दस्तावेज जालसाजी के लिए मोंटेनेग्रो में चार महीने की जेल की सजा काटने के बाद प्रत्यर्पण पर अंतिम निर्णय मोंटेनिग्रिन न्याय मंत्री द्वारा किया जाएगा। दक्षिण कोरिया में चल रही जांच के अलावा क्वोन पर अमेरिकी संघीय अभियोजकों द्वारा धोखाधड़ी के कई आरोप लगाए गए हैं। जाली पासपोर्ट के साथ दुबई की यात्रा करने का प्रयास करने के बाद 32 वर्षीय क्वोन को 23 मार्च को पॉडगोरिका हवाई अड्डे पर गिरफ्तार किया गया था। फॉक्सकॉन के संस्थापक टेरी गॉ ताइवान के राष्ट्रपति पद की दौड़ से हटे।
我将不参与二 零二零年总统候选人 的联署。
फोकस ताइवान website की रिपोर्ट के अनुसार उनके चल रहे साथी टैमी लाई ने नाम वापसी की पुष्टि करते हुए कहा कि यह जोड़ी 2024 में मतदान में शामिल नहीं होगी।
Foxconn founder Terry Gou says, I will not gather signatures to put my name on the ballot. My reasons for running had nothing to do with personal.
लाई के हवाले से कहा गया, यह एक कठिन निर्णय है, लेकिन पूरी तरह से विचार करने के बाद यह कदम उठाया गया है। हालांकि गौ के हटने का कारण सामने नहीं आया। गौ ने कहा कि यह निर्णय चीन गणराज्य के भविष्य के लिए है। रिपोर्ट में कहा गया है, अब यह देखना बाकी है कि गौ किसका समर्थन करेंगे। अगस्त में आईफोन निर्माता फॉक्सकॉन के संस्थापक ने जनवरी 2024 में ताइवान के राष्ट्रपति चुनाव के लिए एक खड़े होने की घोषणा की। दैनिक मधुमेह शॉट्स को घटाकर कम कर देगी नई हाइड्रोजेल खुराक, शोध। जबकि सभी दवाएं हार्मोन ग्लूकागन जैसे पेप्टाइड एक जीएलपी माइनस एक की नकल करके काम करती हैं और लोगों को उनके आहार और उनके वजन को प्रबंधित करने में मदद करती है। सामान्य दैनिक या साप्ताहिक इंजेक्शन कई रोगियों के लिए बोझ है।
नई हाइड्रोजेल प्रणाली कई महीनों तक आहार नियंत्रण दवाओं को धीमी गति से जारी करने की अनुमति देती है, जिसके बारे में शोधकर्ताओं का मानना है कि इससे मधुमेह और वजन दोनों के प्रबंधन में काफी सुधार होगा, रोगी के दवा अनुपालन में सुधार होगा और टाइप दो मधुमेह वाले लोगों को दीर्घकालिक स्वास्थ्य परिणामों में सुधार करने में मदद मिलेगी। बी एन टी की खास पेशकश।